बाबा, मेरे बाबा, मेरे अबू, मेरे पापा, बाबा, मेरे बाबा, मेरे अबू बाप वो शक्सियत है जैसे सम आफ टाइम हम सोचते हैं कि घर में वो वक्त नहीं दे पाते हैं हमें उतना प्यार नहीं कर पाते हैं हमें जो है वो महबबत नहीं दे पाते हैं हम पर गुसा कर सकते हैं या डांट डपट ज्याता होती है लेकिन इन तमाम तर बातों को पसे परदा करते हुए हम अगर दिहान लगाते हैं बाप की उस महबत का कि उस सारी सिचुएशन के पीछे या उन सारी बातों के पीछे आखरकार वो उनकी महबत है क्योंकि वो हमेशा अपने वच्चों को से अफंठार हुए को से नाौशे करने की या पकादे हैु कि आज जतने भी जहान में तो आज उन सबमार सा आज और घजन में दाखेा हमेशा उनकी उन बातों पर कान लगाए बिलकुल सबीन, खुशुरत पॉइंट था कि कितने ही जिंदगियों में, कितने ही बच्चे के जहन में ये सवाल भी होगा कि शायद हमारा पापा हमें ज्यादा टाइम नहीं देता है यह जूब पर जादा वक्त होते हैं यह उस तौर पे जैसी मा महपत दिखा रही हुती हैं वैसी महपत निहीं दिखाते हैं लिकिन मैं समझता हूं क्हें that इंट यह सिर्फ हमारे एमोशन्स होते हैं यह हमारी सिर्फ सवालाथा और सोच होती है पीछे एक बड़ी वज़ा होती है कि बाप हमेशा मेहनत करता है और हमेशा अपने बच्चे को पाल निकले और खुश रखने के लिए उनकी जुरुर्यात को पूरा का निकले मेहनत करता रहता है इस फादर्स जे पर मैं तुमाँ फादर्स को खराज तहसीन पेश करूँगा और मैं सरा हूँगा इस बात को कि आप हमेशा अपने अलाद से महबत रखते हैं और महनत करके अपने अलाद के खुबसूरे शकल में ढाल देते हैं आज बे तेरी नसीछतें तेरी नसीछतें अच्छी सला हर मश्वरा तेरा याद है मुझे मुश्किल में तू था फखर मेरा याद है मुझे ऐ बात तेरा लंगा लंगा मेहनत के थे मिसाल तू घर का सुकून था घर का सुकून था अनमौल मुझे को कर दिया अनमौल मुझे को कर दिया याद है मुझे मुश्किल में तू था फखर मेरा याद है मुझे ऐ बात तेरा लंगा लंगा बाबा मेरे बाबा मेरे अब्बू मेरे पापा बाबा मेरे बाबा मेरे अब्बू मेरे पापा कर दो कर दो कर दो